इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HDFC के millennia debit card के बारे में। इस डेबिट कार्ड के बारे में ऑल द बेनिफिट फीचर, क्या फी एंड चार्ज है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, किसको मिल सकता है किसको नहीं मिल सकता, ये सारी चीज़ें इसी वीडियो में कवर करने वाला हूँ। अगर आप इस डेबिट कार्ड को यूज कर रहे हैं या नहीं यूज कर रहे हैं, आपका अकाउंट है HDFC bank में, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हो तो आपको इस डेबिट कार्ड के बारे में ऑल द चीज़ जानने को मिल जाएगा। उसके बाद आप इस डेबिट कार्ड के फैन बन जाओगे। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल्स में आपको बात करेंगे। चलिए सबसे पहले मैं इस डेबिट कार्ड के बारे में all the benefit feature short में कवर करते हैं, उसके बाद आपको डिटेल्स में बताने वाले हैं। सबसे पहले क्या है कि अगर आप इस डेबिट कार्ड को यूज कर रहे हो तो ईयरली बेसिस पे आप फोर थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ तक का कैशबैक अर्न कर सकते हो। कैसे अर्न करेंगे? अगर आप वही शॉपिंग करते हो, आप पेज ऐप और स्मार्ट बाई से पेमेंट करते हो तो आपको फाइव परसेंट का कैशबैक पॉइंट्स आपको मिलेंगे। अगला क्या है कि 2.5% का कैशबैक पॉइंट्स आपको मिलते हैं और ऑल ऑनलाइन शॉपिंग पे। अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो आपको 2.5 कैशबैक पॉइंट्स आपको मिलते हैं। इसके अलावा क्या है कि 1% कैशबैक पॉइंट्स आपको मिलते हैं ऑल ऑफलाइन स्पेंड या आप वॉलेट में पैसे ऐड करते हो उस कंडीशन में। एंड इस डेबिट कार्ड में आपको 4 डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्जेज एक्सेस भी देता है। और इसके अलावा क्या है कि आपको एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर भी है आपको 10 लाख रुपीज़ के। तो ये रही आपके शॉर्ट में। अब इस डेबिट कार्ड के बारे में all the details fully details में जानते हैं। उससे पहले बता दूं कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को जरूर दबा लेना। इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है, इंस्टाग्राम पर सेम नाम से मिल जाऊंगा, फॉलो कर लीजिएगा। फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हो, क्योंकि हम अपने चैनल पर फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो, वेबसाइट डेवलपिंग से रिलेटेड वीडियो एवं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आपके लिए बैक टू बैक लाते हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं इस डेबिट कार्ड के बारे में all the benefit feature details में। डिटेल्स में मैं कवर करने वाला हूँ। डिटेल्स में कवर करने के सबसे पहले कवर करते हैं कैशबैक रिवॉर्ड्स को। जो कैशबैक रिवॉर्ड्स ये है कि जैसे आपके पास जो ट्रांजेक्शन करते हैं, जो भी आप शॉपिंग करते हैं, वो आपकी जो शॉपिंग होनी चाहिए वो आपको 400 से ऊपर की होनी चाहिए, यानी कि ग्रेटर देन 400। अगला जो पॉइंट्स ये है कि आपके पास जो कैशबैक आपको मिलते हैं पर मंथ, ये पर मंथ आप 400 रुपीज़ तक का ही आप कैशबैक पॉइंट्स ले सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं ले सकते। अगला पॉइंट्स ये है कि जो कैशबैक पॉइंट्स है इसके, इसे आप नेट बैंकिंग से रिडीम कर सकते हैं, बट रिडीम करने के लिए आपके वॉलेट में मिनिमम 400 कैशबैक पॉइंट्स होने चाहिए, क्योंकि ये जो रिडीम होगा आपका 400 के मल्टीपल्स में ही रिडीम होगा। इसके अलावा अगला जो ही पॉइंट्स है, ये अगर आप इसे रिडीम करते हैं तो आपके अकाउंट में जो क्रेडिट होगा वो 90 डेज के अंदर में होगा। अगला जो पॉइंट्स ये है कि अगर आप किसके कैशबैक पॉइंट्स को रिडीम नहीं करते हो तो 12 मंथ बाद ये आपका कैशबैक पॉइंट्स रिलैप्स हो जाएगा, दैट मीन्स एक्सपायर हो जाएगा।
इसके अलावा जो बेनिफिट आपको ये आ रही है, जैसे कि आपको ये कैशबैक पॉइंट्स कहाँ कहाँ पे नहीं मिलेंगे। अगर आप फ्यूल बाई करते हैं, ज्वेलरी पे स्पेंडिंग करते हैं या बिजनेस सर्विसेज में अगर आपकी स्पेंडिंग होती है, क्रेडिट कार्ड की पेमेंट करते हैं, इंश्योरेंस की प्रीमियम की पेमेंट करते हैं या अदर बिजनेस सर्विसेज में जो आपको इस कार्ड से अगर आपकी ट्रांजेक्शन होती है उस कंडीशन पे आपको कैशबैक पॉइंट्स नहीं मिलेंगे। तो ये सारी कंडीशन है कैशबैक पॉइंट्स को अर्न करने का। अगला जानते हैं how to redeem cashback points. कैसे आप कैशबैक पॉइंट्स को रिडीम कर सकते हो। रिडीम करने के लिए सिंपल सा ऑप्शन है, आपको नेट बैंकिंग को लॉगिन करना होगा, कार्ड वाले सेक्शन में जाना होगा, डेबिट कार्ड के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए, इंक्वायरी वाले पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आप कैशबैक इंक्वायरी को जैसे आप सेलेक्ट करोगे, कैशबैक इंक्वायरी या आपको कैशबैक रिडीम का भी ऑप्शन देगा, वहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अकाउंट नंबर को सेलेक्ट कीजिए, कंटिन्यू के बटन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद जो आपको एंटर करने हैं 400 के मल्टीपल्स में एंटर करने हैं, 400 के मल्टीपल्स में एंटर कीजिए। उसके बाद आप रिडीम पे क्लिक कीजिएगा, रिडीम हो जाएगा। अब जानते हैं अगला जो बेनिफिट फीचर है, अगला उसको डिटेल्स में जानते हैं एयरपोर्ट लॉन्जेज एक्सेस को लेकर। एयरपोर्ट जो लॉन्जेज एक्सेस है इसमें आपको 4 ईयरली बेसिस पर मिल रहा है, लेकिन कैलेंडर मंथ में आप पर क्वार्टर एक ही यूज कर सकते हो। हायर डेबिट कार्ड लिमिट्स भी आपको देता है, यानी कि डोमेस्टिक एटीएम से अगर आप पैसे विड्रॉ करते हो तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का ही विड्रॉ कर सकते हो डेली। इसके अलावा अगर आप डोमेस्टिक यानी कि इंडिया में ही शॉपिंग करते हो तो डेली बेसिस पर जो लिमिट है वो है थ्री पॉइंट फाइव लैक्स का। इसके अलावा क्या है कि अगर आप इंटरनेशनली शॉपिंग करते हो तो उस कंडीशन पे जो लिमिट है वन लाख रुपीज़ तक का। ये कंडीशन है, इसी कंडीशन के अनुकूल में आप ट्रांजैक्शन कर सकते हो। अगला पॉइंट्स ये है कि इस डेबिट कार्ड को आप इंटरनेशनली भी यूज कर सकते हो, क्योंकि ये है चिप प्लस पिन जनरेटेड आपको मिलता है जो इंटरनेशनली और डोमेस्टिक यूज के लिए अप्लीकेबल होता है। इसके अलावा क्या है कि अगर आपका कार्ड गुम हो जाता है या खो जाता है, फिर भी अगर आप दोबारा सेम कार्ड को लेते हो तो उसमें भी आपको सेम ही फीचर मिलने वाले हैं और सेम ही वो भी आपका इंटरनेशनली कार्ड ही होगा। अगला पॉइंट्स की बात करते हैं, वो भी पॉइंट्स जानेंगे डिटेल्स में, जो कि है ऑनलाइन शॉपिंग के लिए। तो ये ऑनलाइन शॉपिंग में क्या है कि ऑनलाइन शॉपिंग अगर आप करते हैं, पेमेंट करते हैं, वो अगर वीज़ा से या मास्टर कार्ड से वेरीफाइड है तभी आपको वहाँ पे कैशबैक पॉइंट्स मिलने वाले हैं। ये सेफ एंड सिक्योर्ड कार्ड है। उसके अलावा कॉन्टैक्टलेस पेमेंट करने की फैसिलिटी देता है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा हमेशा आप कॉन्टैक्टलेस जो पेमेंट की ऑप्शन होता है उसे आप ऑफ ही रखें, ज़्यादा बेटर होगा ताकि आपके डेबिट कार्ड से कोई पैसे विड्रॉ ना कर सके। उसके बाद आपको इंश्योरेंस कवर देता है। इंश्योरेंस कवर के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। अगर आप ट्रैवल कर रहे हो इंटरनेशनली हवाई जहाज़ से तो उस कंडीशन पे भी क्या है कि आपको इंश्योरेंस कवर देता है टेन लाख रुपीज़ का, तो ये इंश्योरेंस कवर है। इसके अलावा आप जानते हैं इस डेबिट कार्ड के बारे में कि किस फी एंड चार्जेस के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया।
इस डेबिट कार्ड की जो एनुअली चार्जेस है वो है 500 प्लस जीएसटी। इसके अलावा जो आपको चार्ज है कि अगर आपका कार्ड गुम हो जाता है फिर भी आपको उस कंडीशन में आप रीइशू करवाते हो तो आपको 200 प्लस टैक्स भी लगता है। इसके अलावा क्या है कि एक नोट डाउन पॉइंट्स करने वाली ये है कि ये जो चार्जेस है, दो चार्जेस मैंने आपको बताई, ये जो चार्जेस है ये तो लगेंगे ही लगेंगे, लेकिन अलग अदर प्लेटफॉर्म पे जो चार्जेस है वो अप्लीकेबल इसमें नहीं है, इसमें कंसिडर नहीं किया गया है। जैसे कि अगर आप फ्यूल पे बाई करते हो तो फ्यूल पेट्रोल पंप पे वहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा चार्ज लगते हैं, वो आपको इसमें कंसीडर नहीं है, वो आपको लगेंगे ही। रेलवे से अगर आप टिकट बुकिंग करते हो उस कंडीशन पे आपको चार्ज लगने वाले हैं। प्लस में क्या है कि अगर आप शॉपिंग करते हैं तो कुछ कुछ स्टोर पे क्या है कि कुछ एक्स्ट्रा चार्ज लगता है, तो वो की वो आपका इसमें कंसीडर नहीं है, तो वो चार्ज अलग होता है, वो कितने लगते हैं वो डिपेंड करता है वहाँ पे जिस पोर्टल्स पे आपकी ट्रांजेक्शन होती है वो वहाँ पे आपको डिपेंड करता है। तो ये जो चार्जेस है जो जिसे आप देख सकते हो। बाकी कोई अगर आपको डाउट हो तो आप कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। अब जानते हैं ये डेबिट कार्ड किसको किसको मिल सकता है। अगर आप इंडिया में रहते हैं या आप अदर कंट्री में भी आप रहकर अगर आप वर्किंग हो फिर भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, या आपका कोई सेविंग अकाउंट हो, करेंट अकाउंट हो, सुपर सेवर अकाउंट हो या किसी भी प्रकार का अकाउंट हो, सैलरी अकाउंट हो, इंडिविजुअल अकाउंट हो, तो आप इस डेबिट कार्ड को ले सकते हो, क्योंकि ये जो डेबिट कार्ड है हर किसी को मिल जाएगा। इस वीडियो को देखते हुए आपको कोई डाउट हो या कोई अदर वीडियो आपने देखा होगा हमारे चैनल्स पे उससे रिलेटेड कोई डाउट हो, या आप कोई दूसरा डेबिट कार्ड यूज कर रहे हैं, दूसरा क्रेडिट कार्ड यूज कर रहे हैं, उससे रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर देना, या आप हमें इन सारे प्लेटफॉर्म पर मैसेज कर देना, हम आप पे उस टॉपिक पे ज़रूर वीडियो बनाएंगे। चलिए इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को जरूर दबा लेना। मिलेंगे इस तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Stay safe, take care.